बावलोग सिकायतों का मनजर अब खत्म हुआ The Rings of Power Season 2 जिस पेस के साथ सुरू हुआ था सुरू में बोर कर रहा था लेकिन आफटर था फॉर्थ एपिसोड बावा मज़ा आने वारा है लिंडन, नुमिनोर, मॉडर, रूम, खाजादूम और में पार्ट एरेग्योन में तबावा लिंडन में ऐलरॉन ने वापसी ले लिये जो आगे बढ़ रहा था गलैडियल के साथ एरेग्योन को लेकिन लिंडन जाके एल्वस आर्मी को अब उसे तयार करना पड़ेगा क्योंकि अडार एंड आउक्स ने गलैडियल को कैप्चल कर लिया है और एलरॉन को पता लग गया है कि आउक्स और एडार कहां पर मौजूद है और वो वापसी कर रहे हैं मौडर के द्रव यानि आउक्स और वो वहाँ पहुँच से सबसे पहले एल्रॉन एल्वस आर्मी को तयार करेगा ताकि आउक्स को मौडर पहसने से पहले ये लोग ठेर कर पाएं और पकड़ पाएं वरना ये आगे जाके बहुत तबाई करने वाले हैं और जो रिंग है ग्लैडिल की नैन्या वो काफी मददगार साबित हो रही है एल्वस के लिए दूसरा न्यूमिनॉर में जनता आक्रोस पर आचुकी है और वो कुईन रीजेंट यानि मिरिल को रानी नहीं चुनना चाहती है क्योंकि इस कूटिनीती के पीछे भी उसका भाई फैरजॉन का हाथ है और दूसरा जनता उससे इसलिए भी नाराज है क्योंकि उसने एल्विस जादुई मनी या पिर पत्तर कहो जिसका नाम प्लांटिर है उसका इस्तमाल किया और वो न्यूमिनोर के लोग पिछली जंग में अपने लोगों के खोनी की वज़े इस एल्विस कनेक्शन को ही बता रही है दोसरा रूम के रगिस्तान में भटकते भटकते अपना इस्तार यानि मिस्ट्री मैन टॉम बंबार्डिल नामक सक्स के टकरा गया जो दावा करता है कि he is a very old person जिसने ये धर्ती का formation खुद देखा है बार इसकी पहली बून भी देखी है और डाक लॉड भी इससी के सामने बना हुआ है और इसका काम अब इस्तार को ट्रेनिंग देने का होगा और तैयार करने का होगा लॉड डाक लॉड से भिड़ने के लिए और रूम के इविल विजाट से पंगा लेने के लिए इसके बाद नौरी और पॉपी अपने पुराने ट्राइब के मेंबर से मिल जाते हैं इसी एक्सिडेंट में जिनको वो स्टूर्स कहते हैं दुबारा से पाउरफुल रिंग बनाने के लिए और ये सबसे अमेजिंग पार्ट है इस सो का क्योंकि यहीं से कहानी पलटने वाली है मेबी मेबी ये फिप्त एपिसोड में अपने मनसूबों पर सफल भी हो जाएगा कौन हैल ब्रेंड यानि सौरॉन क्योंकि खाजा दूम से जिस मैजिकल पत्थर यानि मिथ्रिल की जरुरत थी वो ड्यूरिन ने उसे दे दिया है और बावा रिंग बनानी की प्रकरिया सुरू कर दी गई है जो रिंग बनाते ही हैल ब्रेंड रिंग छीन कर सौरॉन का रूप धानन कर लेगा तो बावा दिल थाम के बैट जाओ क्योंकि फिफ्त एपिसोड बहुत बहुत कुछ सर्प्राइसे आपके सामने लेकर आने वाला है 12th of September को और इस एपिसोड के बाद Rings of Power की काया पलटने वाली है definitely क्योंकि सौरॉन अब तबाही मचाने वाला है सबसे चुन-चुन कर बदला लेने वाला है खासकर ऑक्स और अडार से यह भी इसके चपेटे में आएंगे इनको भी यह पेल सकता है आपको कहा लगता है कि इस बार जो रिंग बन रही है वो सिर्फ एक रिंग होग कि फिफ्त अपिसोड में हमें क्या एक्स्टारडिनरी देखने को मिल सकता है बाकी और किस पार पर वीडियो बना सकते हैं क्योंकि इसमें बहुत से ऐसे खतरनाग करेक्टर है आपका फेवरेट करेक्टर कौन सा है और किस करेक्टर के बारे में वीडियो बना सकते हैं